कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, 2020-21 की हम बात करेंगे तो उन टाइम के अंदर क्रिप्टो के अंदर, अल्ट कॉइन के अंदर या तो फिर कोई एक्सचेंजों के अंदर गवर्नमेंट का कोई उतना प्रेशर नहीं था। बट हमने 2022, 23 एंड 24 के अंदर देखा तो यहाँ पर कंटिन्यूसली अमेरिकन एसएससी पहले तो एक्सचेंजों के ऊपर Lawsuit किया कि बाइनेंस कानून का उल्लंघन कर रहा है और गलत तरीके से एक्सचेंज चला रहा है बिना लाइसेंस, या तो एक सिक्योरिटीज डिक्लेयर कर दिया। सेकंड Lawsuit होता है कॉइनबेस एक्सचेंज के ऊपर, वहाँ पर भी यूएस की एसएससी बताती है कि ये अनरजिस्टर्ड ब्रोकर के रूप में अमेरिका के अंदर काम कर रहा है। तो आप कहेंगे सागर भाई, हम यहाँ पर टॉप Cryptocurrency एक्सचेंजेस देखने जाएंगे तो पहले दो ही नेम ऐसे हैं बड़े बड़े, बाइनेंस एंड कॉइनबेस। ये दूसरे एक्सचेंजों को उसने क्यों Lawsuit नहीं किया, क्या ये सही से ढंग से काम कर रहे? तो दोस्तों बिल्कुल नहीं, ये सभी बच्चे हैं। पहले यहाँ पर फादर्स को ही नोटिस मिल गया है, मतलब कि फादर्स के अगेंस्ट में यहाँ पर Lawsuit हो गया है। और यही कंपेयर टू अदर एक्सचेंज के साथ कंपैरिजन करने जाओगे तो बाइनेंस एंड कॉइनबेस ही अच्छे से काम कर रहा है। और अमेरिका का दिमाग देखेगा कि भाई जो 70 टू 80% वॉल्यूम कोई लेके बैठा हो कौन है, बाइनेंस एंड कॉइनबेस दोनों को मिलाएंगे 70 टू 80% मार्केट शेयर इन दोनों का आता है। बाकी एक्सचेंज सभी छोटे मोटे एक्सचेंजेस हैं, तो बड़े एक्सचेंज के ऊपर ही अगर Lawsuit किया जाए तब ठीक ठाक रहेगा। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि इसके ऊपर Lawsuit नहीं हुआ है तो ये ढंग से काम कर रहे, बिल्कुल नहीं दोस्तों। जितना अच्छा काम बाइनेंस एंड कॉइनबेस कर रहा है उतना अच्छा काम में भी हम कंपैरिजन अभी के दिनों के अंदर नहीं कर सकते हैं। बट पहले जो फादर्स एक्सचेंज है उसी को Lawsuit किया जाएगा, क्योंकि वॉल्यूम ही ज़्यादा है, उसको मालूम है कि फादर्स ही यही है, तो इसी के अगेंस्ट में हम Lawsuit करें। तो बाइनेंस एंड कॉइनबेस के अंदर हमने Lawsuit देखा। उसके बाद काफ़ी सारे अल्ट कॉइन्स जैसे लाइक सोलाना हो गया, कार्डानो हो गया, पोल्काडॉट हो गया, ट्रोन हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बड़े बड़े अल्ट कॉइन के अगेंस्ट में Lawsuit किया एसएससी ने। मतलब पहले एक्सचेंज को टारगेट किया, फिर अल्ट कॉइन को टारगेट किया कि ये सिक्योरिटीज़ हैं और Lawsuit कर दिया। तो काफ़ी इफेक्ट भी हमें पहले देखने को मिला। उसमें भी अल्ट कॉइन के अंदर भी आप सोचेंगे कि शिबा के अगेंस्ट में तो Lawsuit नहीं हुआ है, विंग के अगेंस्ट में Lawsuit नहीं हुआ है, बीटीटी के अगेंस्ट में Lawsuit नहीं हुआ है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि वो छोटे हैं, बड़े के ऊपर ही Lawsuit हो जाता है। छोटे को समझ जाना चाहिए कि भाई जो बड़े हैं उसके ऊपर Lawsuit हुआ है, जो अच्छा काम करे उसके अगेंस्ट में ही Lawsuit हुआ है, तो छोटे तो इसके अगेंस्ट में Lawsuit होना तो तय है। मतलब कि उसे अभी क्या है, इतने छोटे तो क्या फ़ायदा उसको Lawsuit करके।
तो अब आप समझ गए होंगे कि बड़े को टारगेट किया, छोटे तो ऐसे ही छोटे अल्टकॉइन ऐसे ही सिक्योरिटीज मानते हैं वो लोग, और एक्सचेंज के अगेंस्ट में भी देखेंगे तो छोटे जो एक्सचेंजेस है वो मतलब अनरजिस्टर्ड ब्रोकर के रूप में ही काम कर रहे हैं, ठीक है। आज अगेन न्यूज़ आता है, ऐसा नहीं कि ये दोनों को टारगेट करने के बाद एसएससी बैठ गया, लो सूट करना बंद कर दिया। ऐसा मत समझना कि एसएससी ने लो सूट करना बंद कर दिया है। कल के दिन छः तारीख के दिन अगेन एक लो सूट करता है SSC Robinhood crypto exchange के अगेंस्ट में कि भाई ये भी अपनी कानून का उल्लंघन कर रहा है और यहाँ पर केस को दर्ज कर दिया है। अब देखते हैं आने वाले टाइम के अंदर कि रॉबिनहुड का क्या रिप्लाई आता है या तो क्या इसका सोल्यूशन आता है। अगेन यहाँ पर एसएससी ने रॉबिनहुड जितना बड़ा एक्सचेंज के अगेंस्ट में अगेन लो सूट कर दिया है। यहाँ पर गवर्नमेंट अभी उसी को टारगेट कर रही है कि जो बड़े हैं, काम भले वो अच्छा कर रहे हैं क्या कर रहे हैं पता नहीं, बट जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं या तो बड़े एक्सचेंजेस है सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जहाँ पे आता है उसके अगेंस्ट में ही लो सूट होता है। लाइक आप डेक्स की बात करेंगे, यूनिस्वैप के अगेंस्ट में लो सूट किया तो यूनिस्वैप ढंग से काम कर रहा है, स्मूथली काम कर रहा है, और वो प्रॉब्लम बैंकों को भी कर सकता है और गवर्नमेंट को भी कर सकता है। तो गवर्नमेंट काफ़ी चालाक है, मतलब कि अमेरिकन एसएससी जिससे उसको प्रॉब्लम होता है उसके अगेंस्ट में वो लोग लो सूट कर देते हैं। तो यहाँ पर हम रॉबिनहुड की बात करेंगे तो रॉबिनहुड ने यहाँ पर एक नोटिस भी पाया है, Robinhood crypto gets Wells notice from US SSC. तो अब समझदार है कि भाई वन बाय वन अभी पकड़ा जा रहा है, वन बाय वन अभी लो सूट हो रहा है, अभी तो शुरुआत है, आगे ये सब बहुत कुछ देखने को मिलेगा। इसकी वजह से काफ़ी सारे अल्टकॉइन खत्म भी हो सकते हैं, काफ़ी सारे एक्सचेंजों को बहुत बड़ा प्रॉब्लम भी झेलना पड़ सकता है, काफ़ी सारे एक्सचेंजों के मालिकों को जेल भी जाना पड़ सकता है जो गलत काम कर रहे हैं। आने वाले टाइम के अंदर 2026 से ज़्यादा में भी प्रेशर होगा। 2024 एंड 25 का माहौल होविंग वाला माहौल है, बुल रैली वाला माहौल है। जैसे बुल रन खत्म होगा तब तक काफ़ी ज़्यादा प्रेशर होगा गवर्नमेंट का एक्सचेंजों को और अल्ट कॉइन को। तो बी केयरफुल रहें और इस बुल रैली के अंदर दबा के प्रॉफिट बुक करना ना मिस करें, टाइम पे प्रॉफिट बुक करें। फिर आगे देखते क्या क्या कहानियाँ बनते हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, हम तो रिटेल इन्वेस्टर हैं।